TCRV यानी टैरिफ ऑफ कास्ट रेगुलेटर को कैसे चेंज करते हैं Sdms में। सो आज की वीडियो में इसी पे बात करने वाले हैं। इससे पहले आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। सबसे पहले जाएंगे रिलेशनशिप पे और उसके बाद जिस कंज्यूमर का आपको रेगुलेटर फ्री में बदलना हो उसको कंज्यूमर नंबर सर्च में जाके कंज्यूमर नंबर डाल देंगे और उसके बाद एरो आइकन पे क्लिक कर देंगे और उसके बाद रिलेशनशिप हाइपरलिंक पे क्लिक करेंगे, जैसा कि आप जर्नल कनेक्शन बनाते समय करते हैं। और उसके बाद आपको सिंपली डॉक्यूमेंट पे चले जाना है। डॉक्यूमेंट पे जाने के बाद में आपको प्लस का सिंबल लेना है दिए गए आइकन पर और उसके बाद में ऑर्डर टाइप में आपको सेलेक्ट कर लेना है T C T C R V और ऑर्डर सब टाइप में देख सकते हैं आप लॉस रिक्वायरमेंट है तो आपको नीचे रिप्लेसमेंट का ऑप्शन मिल जा रहा है, उस पर क्लिक कर लेंगे। क्लिक कर लेने के बाद डॉक्यूमेंट हाइपर लिंक पे क्लिक करेंगे। और उसके बाद लाइन आइटम में जाने के बाद प्लस सिंबल पे क्लिक कर लेंगे। क्लिक कर लेने के बाद में आपको रिक्वायरमेंट सर्च करना है। सर्च करने के बाद आपको चलिए दिखा दे रहे हैं, थोड़ा साइड अपेयर बढ़ा के कि आपको साफ साफ क्वांटिटी शो होने लगे। इसमें आपको मिल जा रहा है सबसे ऊपर सिलेंडर रिप्लेसमेंट, आप यहाँ सिलेंडर भी रिप्लेसमेंट कर सकते हैं और टैरिफ कास्ट यानी टैरिफ लेकर भी आप Regulator Change कर सकते हैं। और उसके बाद आपको नीचे मिल जा रहा है P R recovery N B free, इसी पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करके ओके करना है। ओके कर लेने के बाद थोड़ा मेरा नेटवर्क धीमा हो गया था, इसलिए ओके करने के बाद आपको प्रमोशन कैंसिल कर देना है। ओके करने के बाद में जिससे कि ऐड हो जाए। उसके बाद आपको रिप्राइस आल कर लेने से आपको पूरी क्वांटिटी शो होने लगेगी। तो मेरे यानी चेंज करने में रेगुलेटर का अमाउंट तो नहीं कट रहा है, इसे पहले चेक कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पे आप जो नया रेगुलेटर दे रहे हैं कंज्यूमर को, उसका किस कंपनी द्वारा बनाया गया है उसको लिख देंगे और टेक्नोसेफ से बना है मेरा तो मैं टेक्नोसेफ लिख दे लिख दे रहा हूँ, जो नया रेगुलेटर मैं दे रहा हूँ। और उसके बाद उसका मैन्युफैक्चरिंग ईयर छोड़ देंगे कि कब बना हुआ है, उसको डाल देंगे। उसको डाल देने के बाद में उसका मंथ सेलेक्ट कर लेंगे। मंथ सेलेक्ट कर लेने के बाद में रेगुलेटर जो मैं नया दे रहा हूँ उसका सीरियल नंबर यहाँ पे डाल देंगे रेगुलेटर में जो कि लिखा होता है। उस सीरियल नंबर को जानना बहुत ही मैंडेटरी है। तो चलिए हम इसे भी फिलअप कर लेते हैं। तो पूरा फिलअप हो जाने के बाद में आपको नीचे आना है। अब इसमें आपको जो कंज्यूमर आपको रिप्लेसमेंट नहीं वापस कर रहा है रेगुलेटर, यहाँ पे उसको डाल देना है। जिस कंपनी का है उस कंपनी को डाल देना है और मैन्युफैक्चरिंग ईयर डाल देना है, मंथ डाल देना है। और मंथ डाल देने के बाद जैसे सेम प्रोसेस किए थे आप, उसका रेगुलेटर का आपको सीरियल नंबर यहाँ पे डाल देना है। तो चलिए मैं सीरियल नंबर फिलअप कर दे रहा हूँ। कर देने के बाद में आपको नीचे से स्लाइड करके थोड़ा लाना है, नीचे से दाहिने तरफ को स्लाइड करते हुए ले आना है। तो आपको एक तरफ मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन, तो इसके वो आप ओपन करेंगे। चलिए इसे थोड़ा बढ़ा लेते हैं। बढ़ा लेने के बाद आपको इसमें डिफेक्टिव मिल जाएगा और भी तरह तरह के ऑप्शन मिल जाएंगे, किस तरह के ब्रोकन पिन। तो आप इस यहाँ से जो भी आपको जो आपके रेगुलेटर में समस्या हो वो यहाँ से आप टैग कर सकते हैं। तो मेरा ब्रोकन पिन है या लीक है, जो भी है, आप पिन ब्रोकन है, जो भी है आप कर सकते हैं। तो मैं सेलेक्ट कर ले रहा हूँ, वन लिख लिख रहा हूँ। तो यहाँ पे लिख देने के क्लिक कर लेने के बाद में आपको सिंपली अब यहाँ से कुछ करना नहीं है, सीधा वो स्लाइड करके थोड़ा ऊपर जाना है। ऊपर जाने के बाद में सबमिट बटन पे क्लिक कर लेना है।
इनवॉइस पे क्लिक कर लेना है। इनवॉइस क्लिक कर लेने के बाद में आपको यहाँ से ऑर्डर कंप्लीट करना है। और ध्यान दें, अगर आपको कैंसिल भी करना है तो यहीं सेम आके आप यहीं से आप कैंसिल भी कर सकते हैं, अन्यथा और कहीं से आप कैंसिल करने का ऑप्शन नहीं, सेम डे में यहीं से आपको मिल जाएगा। आप जो कंप्लीट रजिस्टर है यहाँ से आप रिप्लेस या फिर कैंसिल भी कर सक, कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं। चलिए आपको पहले इन्वेंट्री चेक करा देते हैं। अगर आप यहाँ से डाउनलोड करते हैं तो केवल पीआर की प्राइस ज़ीरो ज़ीरो लिख कर ही आएगी। इसके लिए अगर आपको फाइनल प्रिंट लेना है या आप पूरे एस बी पेपर सहित प्रिंट लेना है, उसका फुल नोटिफिकेशन सहित, तो आपको डॉक्यूमेंट में ही जाना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा ही लगा होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा ताकि और लोगों की मदद हो सके। तो इसी के साथ हमें अनुमति दीजिए। वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।